Namaskar Dosto, आप सभी का स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम होलिका दहन का पोस्टर बनाना सीखेंगे बहुत ही सिंपल तरीके से। तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए ताकि आप भी इस तरह से पोस्टर बना सकें अपने मोबाइल फ़ोन से। इस तरह का पोस्टर बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम पिक्सल लैब है। पिक्सल लैब एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ जो मैं बैकग्राउंड और पीएनजी मटेरियल यूज करूँगा सभी का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं और आप भी इस तरीके से एक अच्छा सा पोस्टर क्रिएट कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से। तो चलिए हम चलते हैं अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन में और एक अच्छा सा पोस्टर क्रिएट करते हैं। हम आ गए अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन में। तो सबसे पहले न्यू टेक्स्ट को डिलीट करेंगे, यहाँ से डिलीट के आइकॉन पर क्लिक करेंगे और ओके प्रेस कर देंगे, डिलीट हो जाएगा। अब हम सबसे पहले एक बैकग्राउंड को सेलेक्ट करेंगे तो नीचे स्क्रॉल करेंगे, इस पर टैप करेंगे, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक कर देंगे। जिस फोल्डर में आप बैकग्राउंड को रखे हैं वहां से बैकग्राउंड को सेलेक्ट करेंगे। तो ये रहा फोल्डर, हम यहाँ से बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर लेते हैं। आप देख सकते हैं ये रहा बैकग्राउंड, इस पर टैप करेंगे और ओके के आइकॉन पर क्लिक कर देंगे, फिर सही के आइकॉन पर क्लिक कर देंगे, बैकग्राउंड सेलेक्ट हो जाएगा। दोस्तों हमने कुछ इस तरीके का बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लिया है ताकि आपको इस तरह से पोस्टर बनाने में कोई दिक्कत ना हो और आप आसानी से इस तरह का पोस्टर बना सकें। मैं आपको एक फ़ोटो पीएनजी सेलेक्ट करना है, इंट्रो बैनर लगा देना है। तो सबसे पहले हम एक फ़ोटो पीएनजी को सेलेक्ट करते हैं। तो प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे, जिस फोल्डर में फ़ोटो पीएनजी को रखे हैं वहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। ये रहा फोटो पीएनजी, यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं, ओके के आइकन पर क्लिक कर लेंगे। अगर आपको इस तरह का फोटो पीएनजी बनाना नहीं आता है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं और फोटो पीएनजी बनाना सीख सकते हैं। मोटे वाले बिंदु पर टाइप करेंगे, इस तरीके से छोटा करेंगे, इसे हम अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, नीचे के साइड में इंट्रो बैनर लगाना है। तो इंट्रो बैनर लगाने के लिए आपको क्या करना है, प्लस के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे, जिस फोल्डर में आप इंट्रो बैनर को रखे हैं वहाँ से इंट्रो बैनर को सेलेक्ट कर लेंगे। ये रहा फोल्डर, हम यहाँ से इंट्रो बैनर को सेलेक्ट कर लेते हैं और ओके के आइकॉन पर क्लिक कर देंगे। फिर हम यहाँ से सही के आइकॉन पर क्लिक करेंगे, मोटे वाले बिंदु पर टाइप करेंगे, इस तरीके से बड़ा करेंगे, फिर बीच में टाइप करेंगे, इसे नीचे की साइड में लगा देंगे। दोस्तों देख सकते हैं हमने कुछ इस तरीके से नीचे की साइड में एडजस्ट कर लिया है। अब हम एक लोगो लगाएंगे दोस्तों। तो लोगो लगाने के लिए आपको ऊपर चले जाना है, प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे, जिस फोल्डर में आप अपने यूट्यूब चैनल का लोगो रखे हैं वहां से सेलेक्ट कर लेंगे। फोल्डर हम यहां से फोल्डर में जाएंगे और लोगो को सेलेक्ट करेंगे, इस पर टैप करेंगे और ओके प्रेस कर देंगे और फिर हम सही के आइकॉन पर क्लिक कर देंगे, लोगो सेलेक्ट हो जाएगा। मोटे वाले बिंदु पर टैप करेंगे, इस तरीके से छोटा कर लेंगे, इसे हम अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे। अब दोस्तों आप देख सकते हैं लगभग लगभग पोस्टर बनके तैयार हो चुका है। अगर आप इसमें और कुछ ऐड करना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। अब हम आपको बताएंगे इसे आप अपने गैलरी में सेव कैसे करेंगे। दोस्तों इस पोस्टर को सेव करने के लिए ऊपर चले जाना है, और यहाँ पर देख सकते हैं शेयर के आइकॉन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप शेयर के आइकॉन पर क्लिक करेंगे, डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करेंगे और अल्ट्रा पर क्लिक करेंगे, सेव टू गैलरी पर जैसे ही क्लिक करेंगे या पोस्टर आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। इसी तरीके से आप नए नए पोस्टर क्रिएट कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से और आप Social Media पर शेयर कर सकते हैं।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, इस घंटे पर क्लिक करें, आल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।